गाजा में चल रही जंग के बीश लेडलान के हिजबुला ने उतरी बॉर्डर पर कोहराम मचाया हुआ है जहां देखो तहां हिजबुला के रॉकेट, मिसाइल और डूर बरस रहे हैं दुरिया में सबसे ज्यादा हाईटाफ आने जाने वारी इसराइली फोर्स हिजबुला के इन हमलों का कोई नहीं नहीं दाल पाई है अलबता हिजबुला इसराइल पर और ज्यादा हावी हो चुका है आंकिति से इजबुल्ला ने इस्राइल पर एक ऐसा दबाव बना दिया है जिसमें हिजबुल्ला से पूर्ण युद्ध करने का परिणाम क्या होगा ये भी IDF के दिमाग में है और इन सब के दीच इजबुल्ला ने खिर्वेट सोलंप ग्रेंज का एक जथा फायर किया है जिस इजबुल्ला का कहना है कि उसने श्रागा बैरेक्स में भी एक ऐसा ही हमला किया है जिसमें इसराइली सेना की गोलानी ब्रिगेड्स मौजूद थी और यहां पर इगोज स्प और इसके बाद हिजबुल्ला के लडाकों ने तीन सो भी बैरम टेरिगेड्स के हज़क्वाटर पर भी कत्यूशा रॉकेट्स का एक जथा फायर कर दिया जिसमें आईडियास को भारी निक्सान हुआ है आपको बता दे कि हिजबुला का कहना है कि उसने जल अलाम मिलिक्टरी साइट पर भी दो फर्स परसन वियू ड्रोन्स दा गए हैं जिसमें भारी विस्पूटक लडा हुआ था और इसके बाईडियास को जेट की अब नान में घुसे तो हिजबुला ने उन पर जमीन से हवा में वार करेवारी निक्साने डालती जिससे इसराइली गैट्स तो पीछे हटना पड़ा मैं इसबुला के ड्रोन हमले को लेकर इसराइली सेना का कहना है कि इसबुला द्वारत आगे गए ड्रोन नाहरिया शहर के एक बिल्डिंग पर जाकर गिरे हैं जिसमें दो लोग खायल हुए है हालंकि इसबुला ने अपने बयान में कहा है कि उसने श्ट्रागा कैम्प में आईडियाफ के सेना बेस को टार्गेट किया है जबकि आईडियाफ कुछ और ही कह रही है इस हमले का वीडियो भी सामने आया है जिसमें हमले वाली एक सफेद इमारत दिख रही है दरसल इसराइल की वार कैबिनेट की पूर्वसदा से बेनी गांट्स का कहना है कि अब इसबुला और लेबनान बॉर्डर की तरफ ध्यान देने की जरूरत है हम इस मामले में काफी पीछे है बेनी गांट्स ने अपने बयान में कहा कि हमें ये सुनिश्चित करने की जरूरत है कि नागरिक अपने घरों को वापस लोटे हम ये लक्ष हासिल कर सकते है यहाँ तक यदि लेबनान की उपर हमले की जरूरत भी पड़ी तो दुर्भागे वर्ष मुझे इसका दूसरा रास्ता नजर नहीं आता हमास की कहानी अब पुरानी ख़बर हो चुकी है इरान और उसके प्रॉक्सी संगठनों की कहानी इलाके में चारों तरफ है और जो वो हासिल करने की कोशिश कर रही है वो एक असल मुद्दा है आपको बता दे कि हिजबुल्ला के हमलों की वजह से और नहारिया के इस इलाके में हिजबुल्ला ने जो ड्रोन फायर किया था वो दो अपार्टमेंट पर जाकर गिरे हालांके समने में कोई भायल नहीं था लेकिन अब यहां रह रहे हैं लोगों का पीम नेतन्याहूं के उपर बड़ा आरोप है उनका कहना है कि सरकार ने युद्ध जारी रखने के लिए उन्हें लावारिस छुड़ दिया है यह लोग नेतन्याहूं से जल से जल बंदकों की रहाई के लिए समझोता करने की मांग कर रहे हैं इन सब के देश बड़ी बात यह है कि हजबुला विश्ल 11 महिमों से उतरी इसराइल पर हमले कर रहा है और इसमें अभी तक 26 इसराइली नागरिकों की जान चली गई चबकि आईडियाफ के 20 जवान और इसर्विस्ट भी इसकी भीच चल गए है और अब सीरिया के तरफ से प्रतिरोधी समू इन नागरिकाबादी पर हमले कर रहे हैं